नमस्कार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल कार क्वेस्ट में मेरा नाम है विने कंबोज और दोस्तों आज मैं आया हूँ वोक्सवेगन करनाल के शोरूम में और जैसे आप देख रहे हैं मेरे पास अभी यहां पे आविलेबल है वोक्सवेगन न्यूवेंटो टी एस आई और आज इसी के बारे में हम बात करेंगे लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सभी जानते हैं कि जो प्राउना के कैसिज हैं व साथ ही कंप्लीट यह जो शोरूम है इसको प्रोपर सेनिटाइज किया गया है ताकि जो कस्टमर्स यहां पे गाड़ी देखने के लिए वोक्किन शोरूम पे आ रहे हैं उनको किसी भी तरह की इसू ना हो और दोस्तों स्टार्ट करते हैं गाड़ी के वेरियंट से जो वी हाई लाइन और तौब रिंट हाई लाइन प्लस और जो कलर ऑप्संस आपको मिलेंगे टोटल सिक्स कलर ऑप्संस मिलेंगे यह जो कलर आप देख रहे हैं केंडी वाइट कलर देन संसेट रेड कलर रिफ्लेक्स सिल्वर कारबन स्टेल लेपीज बलू और टोपी ब्राउं तो टोटल यह six color choices आपको मिलेंगे गाड़ी के front से start कने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लिजिए और साथी bell icon दबा दीजिए हमारे latest videos update सबसे पहले पाने के लिए तो आइए start करते हैं गाड़ी के front से जैसे आप गाड आपको मिलेगी वह भी काफी शांदार मिलेगी इसका lower part आपको यहां पे chrome work मिल जाएगा जो गाड़ी के front looks को enhance करता है वहीं अगर मैं बात करो गाड़ी के hell name unit की जो hell name unit आपको मिलेगी यह complete आपको LED hell names मिलेंगे और यहां पे आपको LED DRLs भी मिलेंगे मैं आपको एक बार on things as it is मिलेंगी जो गाड़ी को एक sporty feel देते हैं तो दोस्तों यह थे front looks VW new Vento के आप चलते हैं गाड़ी के side में और देखते हैं गाड़ी को side से जैसे आप गाड़ी का side profile देखते हैं तो हम सभी जानते हैं यह जो गाड़ी एक premium sedan segment के अंदर आती है तो उसी के according गाड़ी की length रखी गई है 4390 mm स्टार्ट करते हैं गाड़ी के tie size से तो यहाँ पर आपको 16 इंचिस का alloy wheel मिल जाएगा 10 stroke आपको यह gunmetal finish के साथ मिलेगा और जो ties की width आपको मिलेगी 195 by 55 का इसकी aspect ratio रहेगी और जो brakes मिलेंगी वह आपको front disc brakes मिल जाएगी और rear drum brakes मिलेंगी और भी हम साथ देखते हैं तो यहाँ पर इनका जो शेप रखी गई है वह काफी aero dynamic रखी गई है अपर आपको यह body color मिल जाएगा लोवर आपको black finish के साथ मिलेगा with LED blinkers और यह electrical adjustable और electrical foldable आपको मिलेंगे वहीं आप door handles जब आप देखेंगे तो यह भी आपको body color मिलेंगे और अपर पार्ट आपको जो मिलता है यह chrome finish के साथ मिलता है और अगेन इसकी जो finishing रखी गई है वह काफी शांदार रखी गई है बेपिलर आपको black finish के साथ मिलेगा और जब यह side glasses आप देखते हैं window glasses तो यह green tinted आपको मिलेंगे जिससे जो अंदर heat है वह थोड़ी कम होगी और यह आपको top variant के अंदर available होगा अगेन मैं हर VW की वीडियो में आपके साथ जो share करता हूँ इसका जो एक frame है इसका जो design है काफी मेरे को पसंद आता है और यह देखने में काफी अच्छा लगता है जब निच्चे की तरफ आप देखते हैं तो as it is नहां पे भी जैसे मैं मैं आपको बताया था यह skirting मिल जाएगी जो साइड में स्पोर्टी की लाइड करता है तो दोस्तों यह थे साइड प्रोफाइल्स बेंटो टीएस साई के अब चलते हैं गाड़ी के रियर में और एक बाद चेक करते हैं गाड़ी को जैसे गाड़ी का रियर लुक आप देखते हैं तो यहां पर क्रोम वर्क आपको यह मिलेगा जो रियर लुक्स को इंप्रूव करता है बिल्कुल सेंटर में फोक्सवेगन लोगो अविलेबल रहेगा और अगर आप टेल लैंप देखते हैं तो टेलम यूनिट भी काफी वाइड आपको यह मिलेगा इसका पेटरन जब आप देखते हैं तो यह हनी कोम पेटरन आपको मिलेगा जो देखने में काफी प्यारा लग रहा है रियर में आपको पोर अल्टरा सोनिक सेंसर्स अवेलेबल हो जाएंगे और साथ ही यहां पर बूट पर आपको कैमरा भी मिल जाएगा और बूट एक्सेस के लिए आपको four options रहेंगे key के साथ आप open कर सकते हैं magnetic button के साथ front में control मिलेगा और साथ ही key से आप press करके open कर सकते हैं और यह camera की positioning रहेगी जो positioning है camera की वो भी काफी अच्छी रखी गई है जो बूट स्पेस आपको मिलेगा काफी अच्छा बूट स्पेस मिलेगा 494 लीटर का आपको बूट स्पेस मिलेगा विद बूट लैंब जो रात की टाइम में help करेगा आपकी देन आपको यहां पर स्पेर वील मिल जाएगा 14 इंचिस का स्टील रिम मिलेगा complete toolkit आपको यहा आपको कवर्ड मिलेगा नॉर्मल गाड़ियों के अंदर आपको यहां पर री स्पेस मिलता है जो देखने में अच्छा नहीं लगता लेकिन इसको भी प्रॉपरली कवर्ड किया गया है तो एक प्रीमियम फील आपको यहां पर आविलेबल होगी तो दोस्तों यह था रियर न्यूवेंटों TSI का अब चलते हैं रियर सीट पर चेक करते हैं रियर सिटिंग कमफर्ड जैसे ही रियर डोर आप उपन करते हैं तो डॉर पैड आपको जो मिलेंगे यह आपको डूल शेड के अंदर मिलेगा ब्लैक और बेज कलर के इंटिरियर्स मिलेंगे यह आपको इंटिंग कमफर्ड भी चेक कर लेते हैं सिटिंग जो है वह काफी अच्छी मिलेगी थाइस पूर्ट यहां पे काफी अच्छा मिल रहा है रियर रिकलाइन एंगल आपको काफी अच्छा मिलेगा और साथ ही आपको यह सोफर ड्रीवन पैकेज के साथ मिल जाती है आप इची की तरफ एक 12 वोट का चार्जिंग सोकेट अविलेबल रहेगा देन यहां पर आम्रेस्ट आपको मिल जाता है और यह काफी वाइड आम्रेस्ट मिलेगा लेकिन इसके अंदर आपको कोई भी का फोल्डर का ओप्शन अविलेबल नहीं रहेगा और जो हैड्रेस्ट भ जाएगा और दूसरी तरफ आपको यह तीन कंट्रोल में लेंगे लॉक अनलोक और बूट ऑपनिंग के लिए आप इसको प्रेस करके रखेंगे तो बूट अपन हो जाएगा तो आई आप जलते हैं ड्राइवर डॉर जो उपन आप करते हैं तो यह भी सेम एस आपको कि यह एक safety measure है और one touch आप हो जाएगी with anti-vinch आपको मिलेगा यहाप अपको controls मिल जाएगे lock & unlock के लिए mirror adjustment के controls मिलेगे और निच्चे की तरफ आपको boot opening के लिए बटन मिल जाता है साथ ही bottle holder मिल जाएगा और आपको हिस पीकर मिल जाएगा आप setting comfort चेक दर लेते हैं जो seat आपक को मिलेगा tailored telescopic steering wheel आपको मिल जाएगा यहाँ आभ आज जब आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको कन्टोल्स मिल जाएंगे और फोग लैंप के स्टेरिंग मांटेड़ अपको इसमाल जाएंगे इधर की तरफ आपको कॉलिंग के लिए और इधर की तरफ आपको RPM मिल जाएगा, इधर की तरफ स्पीडो मिलेगा, बिल्कुल सेंटर में आपको DIS मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको यहां से ओप्शन्स आप चेंज कर सकते हैं, और साधी गाड़ी का अंदर कितना फ्यूल है, कितने किलमीटर साप ट्रेवल कर सकते हैं, वो स 6.5 इंचेस टास्क्रीन मियूजिक सिस्टम मिलेगा, जिसके अंदर आपको Apple CarPlay, Android Auto, FM, Radio यह सभी ओप्शन्स आविलेबल रहेंगे, यहां पे OS, AUX, SD Card और साथी USB पोर्ट मिल जाएगा, और अटो AC आपको कम्पलीट यहां पे मिल जाएगी, इसके निचे की तरफ जब आप आप देखते हैं तो यहां पे आपको स्पेस मिल जाएगा, और 2 आपको यहां पे Cup Holders मिल जाएगा, आप अपने एकोडिंग इसको भी अर्जस्ट कर सकते हैं, एक 12 वोट का चार्जिंग, socket अवेलेबल रहेगा, और 6-speed manual transmission मिलेगा, यह आपको यहां पे armrest मिल जाता है, front armrest इसके अंदर आपको storage available रहेगी, छोटा हाँ storage space आपको मिल जाता है, आप अपने according इसको adjust कर सकते हैं, then मैं आपको एक feature जो बताना भूल गया, आपको यहां पे cruise control भी मिल जाएगा, उसके controls आपको यहां पे मिलेगा, आप अपने according cruise set और preset कर सकते हैं, dashboard जब आप देखते हैं तो आपको यह भी dual shade के अंदर आपको मिलेगा, black और beige color और जो plastic की quality है, वो भी काफी अच्छी आपको मिलेगी, glow box का space भी आपको अच्छा मिल जाता है, और यह cooled और illuminated glow box मिलेगा, यहां पे goggles holder आपको मिल जाएगा, जब उपर की तरफ आप देखते हैं, तो IRVM आपको day night auto dimming IRVM मिल जाएगा, co driver side आपको यहां पे vanity mirror मिल जाएगा, driver side vanity mirror अविलेबल नहीं रहेगा, तो दोस्तों यह थे interior new went to TSI के, अब बात करते हैं, गाड़ी के engine specification, safety features और pricing के बारे में, तो आइए चलते, बात करते हैं, गाड़ी के safety features की, तो हम सभी जानते हैं कि जो build quality है, VW की व tool, airbag, driver side, passenger side, ABS brakes, reverse parking sensor, यह extra safety features आपको मिल जाते हैं, अब बात करते हैं, गाड़ी के engine specification की, तो जो went to available है, only petrol option के अंदर available रहेगी, और जो engine आपको मिलता है, 1.0 liter का engine मिलता है, मैं एक बार आपको engine भी दिखा देता हूं, क्योंकि यह जो engine है, यह काफी compact engine है, 999cc का engine आपको मि करता है, 110 PS की, और जो torque produce करता है, 75 Nm का, वही company जो mileage claim करती है, 17.69 kmpl की mileage claim करती है, और जो गाड़ी की आपको standard warranty यहाँ पे मिल रही है, 4 years और 1 lakh km की warranty आपको मिल रही है, आप इसको further extend करा सकते हैं, 5th और 6th year के लिए, और up to 1.50 lakh km के लिए, तो दोस्तों यह था engine के बारे में, अब बात करते हैं, सबसे main गाड़ी के pricing की, तो start करते हैं, base variant से, base variant trend line जो base variant रहेगा, उसका price रहेगा, 8,86,000, then comfort line 9,99,000, then high line, high line और comfort line का जो price है, वो बिलकुर सेम है, 9.99 lakh, लेकिन आपको high line पे कोई भी offer available नहीं रहेगा, आपको comfort line पे offers मिल जाते हैं, अपको 70,000 और उससे ज़्यादा भी आपको offers मिल जाएंगे, और जो यह variant है, तो high line plus TSI, इसका जो price रहेगा, 11,99,000, यह जो सभी prices मैंने आपको बताए, यह सभी Delhi extra room prices है, तो दोस्तों यह था एक detailed हमारा video, VW New Vento TSI पे, अगर आप यह गाड़ी purchase करना चाते हैं, तो मैं VW Karnal का number निचे share कर रहा हूं, आप screen पे number देख सकते हैं, आपकी कोई भी query आप इस number पे call कर सकते हैं, और साथ ही अगर आप चाते हैं कि हम एक detailed walk round लेके आए, आपकी favorite गाड़ी का, तो हमें comments में लिखके जरूर बताएगा, तो दोस्तों आम मिलते हैं, next video में सब तक के लिए, जैसे!